हाँ जी भाइयों, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल FANTASY CAPTAIN में। भाइयों, अब तक वर्ल्ड कप में ताबड़तोड़ कमाई करने के बाद आज बात करेंगे इंडिया और बांग्लादेश का मैच होने वाला है सुपर एट का, जो कि खेला जाने वाला है sir Vivian Richard stadium Antigua में। ठीक है, मैच नंबर 47 ये रहने वाला है। देखेंगे क्या रहने वाली है यहाँ की पिच और पिच के अकॉर्डिंग आपको किस प्लेयर को अपनी टीम में डालना है और कौन से वो बड़े प्लेयर होने वाले हैं जो इस पिच पे नहीं चलने वाले। ठीक है, बॉलर आपको कौन से रखने हैं, स्पिनर्स आपको कौन से रखने हैं, ऑलराउंडर कौन से रखने हैं और ग्रैंड लीग के कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो आपको ग्रैंड लीग में अच्छी खासी रैंक लाकर आपको ग्रैंड लीग में एक अच्छी खासी अमाउंट जिताने वाले हैं। स्मॉल लीग की तो बात करेंगे ही, साथ ही साथ ग्रैंड लीग की भी बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और बीच बीच में मैं आपको ग्रैंड लीग के प्लेयर बताता चलूँगा। पिछले मैच का रिकॉर्ड उठाकर देख लेना किस तरह से मैंने आपको प्लेयर बताया था और वो सारे प्लेयर अच्छे खासा परफॉर्मेंस दिया है उन्होंने। ग्रैंड लीग का मैंने बताया था ये प्लेयर को लेना, इस प्लेयर को लेना, इस प्लेयर को लेना। अरे राशिद खान को मैंने कहा था राशिद खान को ज़रूर ट्राई कर लेना, अच्छा प्लेयर है, विकेट भले ही नहीं ले रहा है, रिसेंट फॉर्म भले ही अच्छा नहीं रहा है इस आईपीएल में इसका, बट इस बार ये विकेट ले सकता है, अच्छा विकेट ये निकाल सकता है। राशिद खान ने किया, सूर्य कुमार चला, ठीक है। रोहित शर्मा का मैंने बताया था पिछले मैच में, अफगानिस्तान वाले मैच में रोहित शर्मा फ्लॉप होगा, सारे सारी वही चीज़ें हुई। फजल हक फारूकी तीन विकेट लेगा, वो भी हुआ। तो ध्यान से वीडियो बने रहोगे तो बहुत तगड़ी कमाई करने वाले हो, चाहे वो स्मॉल लीग हुआ चाहे वो ग्रैंड लीग हुआ। आ जाओ करते हैं वीडियो को शुरू। सबसे पहले हम देख लेते हैं पिच किस तरह से रहने वाली है एंटीगुआ की। देखो पिच जो होती है ओवरऑल देखोगे एक बैटिंग फ्रेंडली पिच है यहाँ पर, ठीक है। बॉलर्स को थोड़ा बहुत मदद मिलती है, स्पेशली पेसर्स यहाँ पर अच्छा करते आपको दिख सकते हैं, बट ओवरऑल बैटर्स यहाँ पर आपको अच्छा खासा करते दिखने वाले हैं। बॉलर्स पेसर्स विकेट निकालेंगे, स्पिनर्स को थोड़ा बहुत मदद मिल सकती है, बट नज़र होगी बैट्समैन और पेसर्स पे। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहाँ का एक तीस एक चालीस के आसपास होता है। इंडिया अगर फर्स्ट बैटिंग करने आती है तो मुझे लगता है कि एक पचास के ऊपर भी स्कोर जा सकता है, एक साठ एक सत्तर के आसपास भी आपको स्कोर देखने को यहाँ पर मिल सकता है। अब तक टी ट्वेंटी के यहाँ पर मैचेस हुए हैं ग्यारह, ठीक है, ग्यारह मैचेस हुए हैं, जिसमें से छः बार जीता है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और पाँच बार जीता है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। पेसर्स को ओवरऑल मैंने आपको अभी बताया था कि पेसर्स मैच में हैं, ये डेढ़ सौ विकेट निकाले हुए हैं अब तक ग्यारह मैचों में और सैंतालीस विकेट स्पिनर्स ने निकाला हुआ है। बात करें रिसेंट के जो मैचेस हुए थे इस पिच पे, ठीक है, रिसेंट जो मैचेस हुए थे उस पिच पे, उसकी ज़रा डिटेल ले लेते हैं, आइडिया हो जाएगा किस तरह से यहाँ पर स्कोर होते हैं। देखो बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ था, ठीक है, रिसेंट अभी बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ था जिसमें एक सौ चालीस रन बांग्लादेश ने किया था, ऑस्ट्रेलिया सौ रन बनाई थी। और ये सौ रन तुम मत देखना, यहाँ पर बारिश की वजह से जो है स्कोर को थोड़ा कम कर दिया गया था, ओवर घटा दिया था, जिसे ऑस्ट्रेलिया वालों ने ईजिली जीत लिया था। पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में पाँच विकेट मिले थे, सेकंड इनिंग में जीरो विकेट, स्पिनर्स ने तीन विकेट निकाला था।
यहाँ पर और फर्स्ट इनिंग में, और सेकेंड इनिंग में दो विकेट निकाला था, ठीक है। दूसरा मैच साउथ अफ्रीका और यूएसए का हुआ। साउथ अफ्रीका ने अच्छा खासा स्कोर किया बैटिंग फर्स्ट करते हुए, चार विकेट खोकर एक सौ चौरानवे रन। यूएसए जवाब में बहुत अच्छा स्कोर किए। यूएसए के हिसाब से साउथ अफ्रीका टीम के सामने यूएसए टीम पहली बार खेलने आई है मैच, और साउथ अफ्रीका टीम के सामने इन्होंने एक सौ छिहत्तर रन इस पिच पे कर दिया, छः विकेट खोकर। साउथ अफ्रीका ये मैच तो जीत गई, बट यूएसए वाले बहुत अच्छा जो है फाइट किए थे, ठीक है ना। और विकेट्स की अगर बात करें, पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में दो विकेट मिला था, सेकंड इनिंग में मिला चार विकेट। स्पिनर्स को फर्स्ट इनिंग में मिला दो विकेट, सेकंड इनिंग में दो विकेट, ठीक है। तो कुछ इस तरह से विकेट्स गिरे थे। ओवरऑल पेसर्स अच्छा करते हैं। दूसरा तीसरा मैच जो हुआ था ना, दस ओवर्स का ही हुआ था, इंग्लैंड और नामीबिया के बीच में। इंग्लैंड ने 122 रन किया, पाँच विकेट खोकर दस ओवर में नामीबिया चौरासी रन ही बना पाई। इंग्लैंड ने इस मैच को इजली जीता और पेसर्स को यहाँ पर तीन विकेट मिले फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में आ, दो विकेट मिले थे। स्पिनर्स की बात करें, तीन आ, एक विकेट मिला स्पिनर्स को फर्स्ट इनिंग में और एक विकेट मिला सेकंड इनिंग में। तो कुछ इस तरह से स्कोर बनते हैं और इस तरह से विकेट्स मिलती हैं। तो ओवरऑल एक पैकेज कह सकते हैं ये मैच बहुत अच्छा होने वाला है, कमाने वाला ये मैच होने वाला है। जो मैच अच्छे होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना, कि मैच अच्छे हैं कमाने वाले हैं, और जो मैच अच्छे नहीं होते वो पहले ही मैं इन्फॉर्म कर देता हूँ, भैया पैसा पेड़ में नहीं उगता, ठीक है, पैसे पेड़ में नहीं उगते हैं, तो आड़े टेढ़े मैच में मत लगाओ भैया। बहुत से मैच बचे हैं अभी, बहुत से मैच बचे हैं, अच्छा खासा कमा लोगे आने वाले टाइम में, और भी मैचेस आने वाले हैं, तो आड़े टेढ़े मैच में मत लगाओ। जो मैच मैं बता दूँ रिस्की है, थोड़ा कम खेलना, वो उस पर कम ही खेलना। और हाँ, ये चीज़ मैं आपको कहाँ बताता हूँ, Telegram पे बताता हूँ। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला है Telegram का, जाकर ज्वाइन कर लेना, सारे अपडेट आपको वहीं पे दिए जाएंगे, टीम फाइनल आपको वहीं पे दी जाएगी और मैच रिलेटेड जो भी न्यूज़ होगा वो दिया जाएगा। इसके अलावा बोनस मैं आपको बताऊँ, टी टेन मैचेस मैं कवर करता हूँ, वुमेंस के टूर्नामेंट्स मैं कवर करता हूँ, मतलब मैं खेलता हूँ तो आपको टीम वहाँ पे शेयर कर दी जाती है। अब वीडियो से पॉसिबल नहीं है, सारे मैचों के सारे मैचों के वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो Telegram जुड़ जाना, सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। अब देखो पिच की तो बात हो गई, अब बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड की। तेरह मैचेस खेले गए हैं जिसमें वन साइडेड बारह बार इंडिया वालों ने जीता है, एक बार बांग्लादेश ने मैच को जीता हुआ है। तो कह सकते हैं कि भैया वन साइडेड मैच ये इंडिया ही जीतने वाली है। 99.9% मैच इंडिया जीतेगी, पूरे चांस है यहाँ पे, ठीक है। अब बात करते हैं इंडिया के प्लेइंग इलेवन की, तो सेम आपको विराट कोहली और रोहित शर्मा ओपनिंग करते दिखने वाले हैं, ठीक है। देन आपको ऋषभ पंत, सूर्य कुमार, शिवम दुबे, हार्दिक पांड्या, जडेजा, कुलदीप यादव को थोड़ा सा ऊपर भेजा जा सकता है, ठीक है। और अक्षर पटेल तो हैं ही, ठीक है, अक्षर पटेल के बाद ही आए हैं कुलदीप यादव, देन जसप्रीत बुमराह और अर्शदीप सिंह। मोहम्मद सिराज की वापसी हो ना हो कुछ कंफर्म नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि ऑलरेडी इनके पास तीन पेसर्स हैं।
एक हो गए जसप्रीत बुमराह, एक हो गया अर्शदीप सिंह, ये तो आपके पास पेसर्स हैं ही, मतलब इंडिया टीम के पास, और हार्दिक पांड्या भी पेसर्स हो जाता है तीसरा प्लेयर। और शिवम दुबे को अगर इन्होंने चाहा तो एक शिवम दुबे भी फास्ट मीडियम बॉलर है, तो इससे भी ओवर कराया जा सकता है अगर पेसर्स की ज़रूरत पड़ी तो। अदरवाइज़ मुझे लगता है कि ये दो स्पिनर्स हो गए और एक कुलदीप यादव हो गया, तो तीन स्पिनर्स मुझे लगता है ले जा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि तीन पेसर्स भी इनके पास हैं, चार पेसर्स हैं, ठीक है, और तीन स्पिनर्स हो जाते हैं, तो तगड़ी लाइनअप है बॉलिंग की भी इंडिया के पास, ठीक है। अरे बॉलिंग स्पेल्स की बात कर लेते हैं। देखो बॉलिंग स्पेल्स में पावर प्ले में आपको ये दो बॉलर दिखने वाले हैं, जसप्रीत बुमराह और अर्शदीप सिंह, ठीक है। मिडिल के ओवर्स में आपको अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, रविंद्र जडेजा और पावर प्ले में हार्दिक पांड्या से भी बॉलिंग कराई जा सकती है। डेथ की बात करें, डेथ में आपको ये दो बॉलर दिखने वाले हैं, अर्शदीप और बुमराह, और हो सकता है हार्दिक पांड्या से भी डेथ के ओवर में कुछ ओवर्स कराए जा सकते हैं, एक आध ओवर, ठीक है। प्लेयर स्टैट्स की बात करें, विराट कोहली की बात अगर की जाए तो बांग्लादेश वालों के सामने पाँच मैच खेला है, एक सौ तिरानवे रन किया है। वेन्यू पे अब तक कोई रिकॉर्ड नहीं, क्योंकि वेन्यू पे मैच नहीं हुआ है, मतलब वेन्यू पे इन्होंने खेला नहीं है। रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं चल रहा है जब से ओपनिंग करने आए हैं विराट भाई हमारे, थोड़ा सा डिस्टर्ब है। और मैं बार बार कहता हूँ अपनी वीडियो में कि विराट भाई की जगह वन डाउन है, इसे ओपनिंग ना भेजा जाए, बट वही चक्कर ख़राब है कि विराट कोहली भाई को ओपनिंग कराया जा रहा है। तो मेरे हिसाब से अगर वन डाउन विराट कोहली आते हैं तो बेस्ट प्लेस है विराट कोहली की। भाई जो बंदा दस साल पंद्रह साल से उस प्लेस पे खेल रहा है, आप उसे उठाकर ओपनिंग करवा रहे हो। रोहित शर्मा को डिसीजन लेना चाहिए या खुद विराट कोहली के डिसीजन लेना चाहिए कि ओपनिंग ये नहीं करना है इन्हें, ठीक है। वन डाउन ही आराम से आते खेलें, वन डाउन पे ही खेलेंगे। तो मेरे हिसाब से वन डाउन बहुत अच्छी प्लेस है विराट कोहली की। रोहित शर्मा की बात करें, रोहित शर्मा ओपनिंग करने आएंगे और बारह मैचेस उन्होंने खेले हुए बांग्लादेश के खिलाफ, चार सौ चौवन रन किया हुआ है, ठीक है। वेन्यू पे इन्होंने भी नहीं खेला, ऑलमोस्ट किसी प्लेयर ने भी वेन्यू पे नहीं खेला हुआ है। रिसेंट फॉर्म की बात करें, पिछले तीन मैच में फ्लॉप रहे हैं रोहित शर्मा भी, और उससे पहले बावन, उससे पहले तेईस रन किया हुआ है। ऋषभ पंत की बात करें, बांग्लादेश के सामने फ्लॉप होते हैं, फंस जाते हैं ऋषभ पंत, इस चीज़ का ध्यान रखना। तीन मैच में चालीस रन ही बनाए हुए हैं मात्र बांग्लादेश वालों के सामने। रिसेंट फॉर्म की बात करें, ग्यारह, अट्ठारह, बयालीस, छत्तीस, तिरपन। सूर्य कुमार, देखो बांग्लादेश वालों के सामने एक मैच खेला है अभी रिसेंट और तीस रन किया हुआ है। रिसेंट फॉर्म इनका सही है, पिछले दोनों मैचों में अर्धशतक इन्होंने लगाया हुआ है, उससे पहले भले ही फ्लॉप चल रहे थे, बट पिछले दो मैचों में इन्होंने अर्धशतक लगाया हुआ है। और मुझे लगता है इस मैच में अगेन एक अच्छी पारी सूर्य कुमार के बल्ले से आ सकती है, या फिर पूरा फ्लॉप होगा सूर्य कुमार, ठीक है। सूर्य कुमार पूरा फ्लॉप होने वाला है, क्योंकि दो तीन मैच लगातार सूर्य कुमार की परफॉर्मेंस आती है, उसके बाद सूर्य कुमार फ़ौरन फ्लॉप होता है। तो इस चीज़ के पूरे चांस हैं कि मुझे लगता है कि सिक्सटी परसेंट ये परफॉर्मेंस देने वाला है। अगेन तीस चालीस रन की पारी इसके बल्ले से आ सकती है, और अगर नहीं आई तो ये टोटल फ्लॉप होगा। वही दो चार पाँच रन सूर्य कुमार इस मैच में आपको करते दिखने वाला है।
शिवम दुबे शिवम दुबे ने चार मैच खेला है और बॉलिंग भी कराई है, जिसमें तीन विकेट भी निकाला हुआ है। रिसेंट फॉर्म की बात करें, दस, इकतीस, तीन, ज़ीरो, चौदह, दो। हार्दिक पांड्या, चार मैचेस खेले बांग्लादेश के खिलाफ, इक्यावन रन किया हुआ है, पाँच विकेट निकाला हुआ है। रिसेंट फॉर्म की बात करें, बत्तीस, ज़ीरो दो विकेट, सात रन, दो विकेट, तीन विकेट और चालीस रन, एक विकेट, मतलब ओवरऑल आपको पॉइंट्स मिल जाने हैं हार्दिक पांड्या से। जडेजा की बात करें, चार मैच खेला है बांग्लादेश के खिलाफ और तीन विकेट निकाला हुआ है। और रिसेंट फॉर्म की बात करें, सात रन, एक विकेट, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, बयालीस रन, ज़ीरो विकेट। अक्षर पटेल की बात करें, एक मैच खेला है, सात रन लीग किए हुए हैं और विकेट लेस रहते हैं बांग्लादेश के सामने। रिसेंट फॉर्म की बात करें, बारह रन, एक विकेट, एक विकेट, बीस रन, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट। जसप्रीत बुमराह बांग्लादेश के खिलाफ तीन मैच खेला, दो विकेट निकाला हुआ है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, तीन विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट। अर्शदीप सिंह भी ज़बरदस्त बॉलिंग फॉर्म में चल रहे हैं, हेड टू हेड दो मैच खेला है बांग्लादेश के खिलाफ, तीन विकेट निकाला है। रिसेंट फॉर्म बहुत ज़बरदस्त है, तीन विकेट, चार विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट। कुलदीप यादव बांग्लादेश के अलावा भी कोई रिसेंट रिकॉर्ड इनका है नहीं, वेन्यू पे भी अब तक खेला नहीं है। रिसेंट फॉर्म आप देखोगे पिछले मैच में दो विकेट निकाला, उससे पहले जीरो, एक, एक, दो। कुलदीप यादव इंपॉर्टेंट जाता है, अच्छा स्पिनर बॉलर है, आप अपनी टीम में रख सकते हो, स्पेशली फर्स्ट बॉलिंग अगर आई आ, इंडिया की तो। सेकेंड इनिंग में भी रख सकते हो, बांग्लादेशी टीम फंस सकती है कुलदीप यादव की बॉलिंग पे, ठीक है। अब बात करते हैं बांग्लादेशी टीम की, तो प्लेइंग इलेवन इनकी सेम रहने वाली, इसमें इनने भी कोई चेंज नहीं करने वाले। टी एस एन लिट्टन दास आपको ओपनिंग करते दिखने वाले हैं, एन शंटो और एन शंटो और टी हृदय या शकीबुल हसन, इन दोनों में कोई भी ऊपर नीचे आ सकता है, या तो शकीबुल हसन को ये ऊपर भेज दें या फिर टी हृदय को ये ऊपर भेज सकते हैं। देन आपको जे अली, महमूदुल्लाह, अब महमूदुल्लाह जे अली में भी कोई भी ऊपर आके खेल सकता है, चाहे महमूदुल्लाह भी ऊपर आ सकते हैं, चाहे जे अली भी ऊपर आ सकते हैं। देन आपको दिखने वाले हैं आर हुसैन, ये बॉलिंग से इसने बंदे ने बहुत इंप्रेस किया है, लेग ब्रेक बॉलर है और हर मैच में ऑलमोस्ट एक आध दो विकेट ये निकाल रहा है, तो अपने टीम में आर हुसैन को रख लेना, ठीक है, क्योंकि बैटिंग भी ये बंदा कर लेता है, तो मेरे हिसाब से आर हुसैन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाता है, ठीक है। और वही महमूदुल्लाह वगैरह के बाद ये खेलने आता है। बॉलिंग से बात करें, टी अहमद, एम रहमान और टी हसन आपको दिखने वाले हैं। इनके बॉलिंग स्पेल्स की अगर बात करें तो पावर प्ले में आपको दिखने वाले हैं टी हसन, एम रहमान और तस्कीन अहमद, ये तीन बॉलर आपको पावर प्ले में दिखने वाले हैं। मिडिल के ओवर्स में आपको दिखेंगे आर हुसैन और शाकिबुल हसन और महमूदुल्लाह से शायद हो सकता है एक आध ओवर कराया जाए, दो ओवर कराया जाए, बट मुझे नहीं लगता कि महमूदुल्लाह को बॉलिंग दिया सकता है। हो सकता है कि एक चीज़ ये हो जाए कि कोई बॉलर बहुत ज़्यादा इनका मार खा जाए, या फिर सामने वाली टीम में ऋषभ पंत खेलने आ गया, मतलब इंडिया टीम में ऋषभ पंत खेलने आ गया, या फिर शिवम दुबे खेलने आते हैं, रविंद्र जडेजा खेलने आते हैं, तो उस हिसाब से महमूदुल्लाह हो जाता है इंपॉर्टेंट, क्योंकि ऑफ ब्रेक बॉलर है ये महमूदुल्लाह और बैटिंग भी सही कर लगता है, एक्सपीरियंस वाला ये प्लेयर है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, महमूदुल्लाह को ग्रैंड लीग वगैरह में बहुत इंपॉर्टेंट चॉइस हो जाएगी महमूदुल्लाह की, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो दो तीन ओवर ही महमूदुल्लाह से करा सकते हैं, क्योंकि सामने वाली टीम के पास दो तीन चार बल्लेबाज हैं लेफ्टी, ठीक है, इंडिया टीम के पास। और डेथ में आपको यही सेम तीन के तीन पेसर्स दिखने वाले हैं डेथ के ओवर में, टी हसन, एम रहमान और टी अहमद, मतलब तस्कीन अहमद, ये तीनों बॉलर आपको डेथ के ओवर्स में दिखने वाले हैं।
बात करें इनके प्लेयरों के स्टैट्स की बांग्लादेशी, तो देखो टी हसन इंडिया के खिलाफ नहीं खेला हुआ है वेन्यू पे, तो ये जाहिर सी बातें नहीं खेले होंगे मोस्टली इनके, ऑलमोस्ट इनके प्लेयर भी सारे नहीं खेले हैं वेन्यू पे, और रिसेंट फॉर्म भी कुछ खास नहीं है टी हसन का। लिटन दास की बात करें, इंडिया के खिलाफ थोड़ा बहुत खेल लेता है ठीक ठाक, सात मैचों में एक सौ सत्तावन रन किया हुआ है, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है। शाकिबुल हसन की बात करें, सात मैच में इंडिया के खिलाफ पचहत्तर रन किया है, प्लस छः विकेट भी निकाला हुआ है, ठीक है। रिसेंट फॉर्म की बात करें, सत्रह दो विकेट, चौंसठ जीरो विकेट, जीरो विकेट, आठ रन दो विकेट, आठ रन जीरो विकेट और अट्ठाईस रन जीरो विकेट। शंटो ये बंदा प्लेयर अच्छा है, बट पूरे सीरीज़ में ये फ्लॉप चल रहा है। शंटो पूरे सीरीज़ में ये फ्लॉप चल रहा है। इंडिया के खिलाफ भी वही बहुत अच्छा नहीं खेलने वाला कैप्टन है ये, उसके बावजूद इसके बल्ले से पारी नहीं आ रही है। इससे बेहतर था शाकिबुल हसन कैप्टन, काफ़ी अच्छा था। जब शाकिबुल हसन कैप्टन था तो शंटो की बैटिंग से रन्स भी आते थे, जब से ये कैप्टन बना इसके बैटिंग से रन नहीं आ रहे हैं। तो शंटो एक प्लेयर ऐसा है जिसे आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, ठीक है, चाहो तो ट्राई करना, थोड़ा रिस्क होगा, बट रिस्क से ही अगर ग्रैंड लीग जीती जाती है तो किसी एक टीम में शंटो को आप डाल सकते हो। टी हृदय, देखो ये प्लेयर अच्छा है, ठीक है। टी हृदय की अगर बात करें तो ये प्लेयर अच्छा है और हेड टू हेड नहीं खेला हुआ है। रिसेंट फॉर्म की बात करें नौ नौ सैंतीस चालीस तेरह, मुझे लगता है कि अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है तो हृदय तीस पैंतीस चालीस रन की पारी हृदय खेल सकता है। जे अली की बात करें, इंडिया के खिलाफ एक मैच खेला है, चौबीस रन किया, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है। महमूदुल्लाह की बात करें, ग्यारह मैचेस खेला है इंडिया के खिलाफ और एक सौ पचासी रन किया हुआ है दो विकेट के साथ। रिसेंट फॉर्म की बात करें, तेरह जीरो विकेट, पच्चीस एक विकेट, बीस विकेट, सो सॉरी बीस रन, सोलह रन, चालीस रन, एक विकेट। महमूदुल्लाह एक इंपॉर्टेंट चॉइस हो जाती है यार। मुझे लगता है कि मैं शायद इसे अगर एडजस्ट हुआ तो अपने स्मॉल लीग में भी एडजस्ट करूंगा। अभी चलेंगे Dream11 team पे, वहाँ पे मैं आपको बताऊँगा किस तरह से टीम बनानी है और सी वी सी भी वहीं पे डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल देख लेते हैं इनके स्टैट्स। Are Hussain की बात करें, इंडिया के खिलाफ अब तक नहीं खेला हुआ है। रिसेंट फॉर्म जीरो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, तो कुछ इस तरह से इनका फॉर्म है। Are Hussain इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। टी अहमद, टी अहमद की अगर बात करें, इंडिया के खिलाफ चार मैच खेला, दो विकेट निकाला हुआ है। रिसेंट फॉर्म एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट। मुस्तफिजुर रहमान चार नौ मैचेस खेले हैं, चार विकेट निकाला है इंडिया के खिलाफ। रिसेंट फॉर्म की बात करें, तीन विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, छः विकेट। टी हसन अब तक इंडिया के खिलाफ खेला नहीं है, पर रिसेंट फॉर्म सही है, चार विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट। तो आ, देखो मुस्तफिजुर रहमान इसलिए इंपॉर्टेंट है ना कि सामने वाली टीम में स्टार्टिंग में ये बॉलिंग करने आएगा और विराट कोहली और रोहित शर्मा बॉल राइटी बैटिंग करने आने वाले हैं दोनों के दोनों। तो मुझे लगता है एक आध विकेट ये मुस्तफिजुर रहमान निकाल सकता है। तो फर्स्ट बॉलिंग मुस्तफिजुर रहमान को आप ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। और टी हसन भी एक ठीक ठाक बॉलर है, ट्राई कर सकते हो बॉलर। फर्स्ट बॉलिंग अगर बांग्लादेश की आएगी तो मज़ा आ जाएगा और इवन इंडिया की आएगी तो भी मज़ा आ जाएगा। तो मैच ही ओवरऑल मज़ा आने वाला है, ठीक है ना। अगर फर्स्ट बैटिंग इंडिया की आती है तो बॉलर्स इनके बहुत ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है बांग्लादेश के। चलो अभी चलते हैं Dream11 team पे, वहीं डिटेल में डिस्कस कर लेंगे किस प्लेयर को अपनी टीम में रखना है और किसे सी वी सी करना है। लेकिन उससे पहले जो भी भाई चैनल पे अभी नए आए हुए हैं, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है? क्योंकि थोड़ी मेहनत लग, थोड़ी नहीं बहुत मेहनत लगती है भाई एक एक प्लेयर के रिकॉर्ड्स निकालना और बारह चौदह घंटा तेरह घंटा मेहनत करना आप लोग के लिए, और उस बारह चौदह घंटा की मेहनत को बारह से चौदह मिनट की वीडियो बना के आप लोग के लिए, बारह से चौदह मिनट की वीडियो बना के आप लोग के लिए आप लोग का काम इजी कर देता हूँ मैं। तो उसके लिए एक लाइक तो बनता है और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, मोटिवेशन मिलती है बहुत ज़बरदस्त वाली, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है, ठीक है ना, बहुत मेहनत लगती है। आज वो चलते हैं अभी Dream11 team पे, देखते हैं आज की हमारी टीम क्या रहने वाली है। हाँ जी, तो विकेट कीपिंग सेक्शन से आपके पास हैं ऋषभ पंत। लिटन दास को मैं नहीं कहूँगा ट्राई करो क्योंकि बहुत ज़्यादा ये परफॉर्मेंस नहीं देने वाला। देखो बीस से पच्चीस रन की पारी भले ही खेल सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं आ सकती है, तो रिस्क लेना हो तो ग्रैंड लीग में रिस्क लेना, ठीक है। टोटल ऋषभ पंत को करना ड्रॉप, एल दास को रखना अपनी ग्रैंड लीग में, ठीक है। बैटिंग से अगर बात करें, बैटिंग से आपके पास सूर्य कुमार हैं, विराट कोहली हैं। विराट कोहली को फिफ्टी एट परसेंट, कोई बात नहीं, हम लेकर जाएंगे, ठीक है। और रोहित शर्मा, ये तीनों बल्लेबाज इंपॉर्टेंट हैं, चार बल्लेबाज हो गए, ठीक है। और इनकी टीम से तो मुझे नहीं लगता कोई इंपॉर्टेंट है। चलो ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं तो शाकिबुल इंपॉर्टेंट, पांड्या इंपॉर्टेंट, महमूदुल्लाह को मैं सोच रहा था यार ट्राई करने को, चलो महमूदुल्लाह को रख लेते हैं, ठीक है। आर हुसैन आ, ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, बाकी अभी रोकते हैं। बॉलिंग से हमें चाहिए, ठीक है, बॉलिंग से हमारे पास जसप्रीत बुमराह और अर्शदीप सिंह। ये देखो यार दो प्लेयर इंपॉर्टेंट है, मुझे एडजस्ट करना ही करना है इन्हें, भले मैं एक आध प्लेयर कम कर दूं, बट इन दो प्लेयर को मैं एडजस्ट ज़रूर करूंगा। इसके अलावा अगर बॉलिंग से आपको किसी को ट्राई करना है तो मुस्तफ़िज़ुर रहमान को ट्राई कर सकते हो। ये एक बहुत बेहतर टीम बन के आई है, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात की जाए तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आपके पास ऑप्शन काफ़ी सारे हैं। देखो एक तो हो गया कि फ़र्स्ट बॉलिंग अगर आती है, ठीक है, तो किसी एक बॉलर या तो बुमराह हो गए हैं, ठीक है, या फिर आपके पास अर्शदीप हो गए, इन्हें कैप्टन वगैरह कर लो, या फिर कैप्टन वाइस कैप्टन सीधे सीधे दोनों बॉलरों को कर दो सी वी सी, फर्स्ट बॉलिंग अगर इंडिया की आती है तो। अदरवाइज़ अगर आपको इन्हें नहीं बनाना सी वी सी तो कैप्टन आप किसी एक बॉलर को कर सकते हो, चाहे बुमराह हो गया चाहे अर्शदीप हो गया, और वीसी आप कर देना विराट कोहली को। चेज़ में जा, अगर चेज़ करने आ रही है टीम तो, इंडिया की टीम फर्स्ट बॉलिंग करने आ रही है तो ये हो जाएगा। अदरवाइज़ वीसी आप हार्दिक पांड्या को भी कर सकते हो, ठीक है, ये भी अच्छा अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। इसके अलावा थोड़ा सा हटके अगर करना है सी वी सी तो मेरे हिसाब से कैप्टन करो हार्दिक पांड्या को, वीसी डाल दो शाकिबुल हसन। ये थोड़ा सा डिफरेंशियल सीवीसी होने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि शाकिबुल हसन टॉप ऑर्डर में खेलेगा और बॉलिंग के भी ऑलमोस्ट दो तीन ओवर तो इसे करानी ही चाहिए। तो एक आध विकेट अगर मिल गया शाकिबुल हसन को और बीस पच्चीस तीस रन की पारी खेल लिया तो आपका काम कर देगा ये। तो ये भी एक बहुत अच्छी चॉइस रहने वाली है आपके लिए, ठीक है। फिलहाल मेरा सीवीसी अगर जो रहेगा वो बुमराह को करूँगा मैं कैप्टन, या फिर अर्शदीप को करूँगा मैं कैप्टन। वीसी में सीधे सीधे कर दूंगा अपने विराट भाई को, और ये रहेगी हमारी टीम। जो भी इसमें एक से दो चेंजेस होगा वो मैं आपको अपने Telegram पे बता दूंगा। मेक श्योर आपने Telegram ज्वाइन कर लिया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला है Telegram का, फटाफट से जाके ज्वाइन कर लो।
तो ये थी भाइयों आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो कर देना लाइक और चैनल को कर लो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।